हेलो एवरीवन, हम Microsoft Excel का ट्यूटोरियल पढ़ रहे हैं। आप देख सकते हैं यह Microsoft Excel है और इस Microsoft Excel के अंतर्गत मैंने यहाँ पे देख सकते हो कुछ हेडिंग लिखा है, रेडियो बटन के साथ काम कैसे करें। ठीक है, आप देख सकते हो मैंने कुछ यहाँ पे बना रखा है। यहाँ पे कॉलम है जिसमें फर्स्ट है और सेकंड लिखा गया है। फर्स्ट के नीचे कोई वैल्यू पुट है और सेकंड के नीचे भी कोई वैल्यू है। रिजल्ट में देख सकते हो कि सोलह दशमलव पाँच यहाँ पे आपको रिजल्ट मिल रहा है। यह रिजल्ट कैसे यहाँ पे आया है, ठीक है, उसके लिए मैंने कुछ रेडियो बटन यहाँ पे तैयार कर रखा है। आप देख सकते हो यहाँ पे select any radio buttons and find the result. देख सकते हो यहाँ पे अगर मैं इस ऐड वाले इस बटन पे क्लिक करता हूँ, जैसे कि ये देखो मैं इधर थोड़ा सा कर लेता हूँ और इस ऐड वाली बटन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये दोनों का जोड़ आ जाएगा, थर्टी प्लस थ्री का जोड़ आ जाएगा। देख सकते हो आप यहाँ पे क्लिक करते ही रिजल्ट मिल गया आपको यहाँ पे तैंतीस, तीस और तीन कितना का तैंतीस। सब्ट्रैक्ट करूँगा तो देख सकते हो इसमें मैं तीस से माइनस कर दिया थ्री को और सत्ताईस आंसर दे दिया। यहाँ पे मल्टीप्लाई करूँगा तो थर्टी यहाँ पे यानी कि thirty multiply three equal to क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे नाइन्टी। ठीक है, ऐसे में डिवीजन अगर निकालता हूँ तो ये डिवीजन निकल जाएगा। देखो तीन से भाग दिया गया तीस में तो दस आएगा उत्तर। और ए वी का मतलब होता है एवरेज। अगर मैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो देखोगे कि यहाँ पे एवरेज सोलह दशमलव पाँच क्या किया है आपको दिखा दिया है। Microsoft Excel में आज की इस वीडियो में मैं आपको रेडियो बटन के साथ काम करना सिखाऊंगा, कैसे आप एक्सेल के अंतर्गत किसी सेल में अगर कोई वैल्यू राइट की गई है तो उसके साथ ये सब कैलकुलेशन कैसे आप परफॉर्म कर सकते हो, वो भी रेडियो बटन के साथ। सो आइए आज के इस वीडियो में इसको स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कैसे हम इसे बना सकते हैं। सिंपली इसके लिए मैं आप देख सकते हो मैं यहाँ पे न्यू पेज पे क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे मैंने ऐसे सेलेक्ट किया और यहाँ पे जाऊँगा, ये देखो यहाँ पे मर्ज सेंटर करके लिखा गया, इस पर क्लिक कर दूँगा और इसमें क्या करूँगा, जो हेडिंग डालना है डाल दूंगा विथ रेडियो बटन, रेडियो, और मैंने क्या डाला यहाँ पे बटन राइट कर दिया। ये देखो यहाँ पे मैंने लिखा how to work with radio button, मैंने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे क्लिक करके मैंने इसकी साइज को बढ़ा दिया यहाँ पे ऐसे। ठीक है, और ध्यान से देखो यहाँ से आप इसको दे सकते हो, क्या नाम है आपका यहाँ पे बैकग्राउंड इसका कलर, तो मैंने कुछ ऐसे यहाँ पे डाल दिया। अब देख सकते हो यहाँ पे लिखा है how to work with radio button. मैं इसे छोटा कर लेता हूँ, ये देखो आप ऐसे बन गया। ओके, आप थोड़ा सा इसको और एक्सपेंड कर सकते हो, ऐसे खींच के आप इसे कर सकते हो और फिर आप इसकी साइज को भी इंक्रीज ऐसे कर सकते हो। तो देखो मैंने ऐसे इसको बड़ा कर दिया। अब ये काफ़ी अच्छा है आपका यहाँ पे अभी। तो मुझे केवल यहाँ पे तीन कॉलम की ज़रूरत है। ठीक है, पहला कॉलम यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिखा, यहाँ पे फर्स्ट, यानी कि यहाँ पे क्या लिखा है मैंने फर्स्ट वैल्यू, यहाँ पे फर्स्ट वैल्यू, और यहाँ पे डालना है मुझे सेकेंड वैल्यू यहाँ से। ओके, और यहाँ पे डाल देना मुझे क्या R U S E L T, यानी कि रिजल्ट। तो ये देखो मैंने ऐसे बनाया, इसे मैंने सेलेक्ट किया और इसे थोड़ा सा इसकी साइज को बड़ा कर दिया। इसको मैं सेंटर में डाल सकता हूँ यहाँ से, और मैं यहाँ पे जाके इसको भी कलर को क्या कर सकता हूँ ऐसे दे सकता हूँ जो कलर चाहिए। और यहाँ से मैं इसको बॉर्डर दे दूँगा जिससे कि वो बॉर्डर में नज़र आपको आ जाएगा। अब मुझे रेडियो बटन यहीं पे बनाना है, तो रेडियो बटन को डिज़ाइन करने से पहले मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद ओके, इसके बाद आल बॉर्डर पे क्लिक करूंगा, बॉर्डर लग जाएगा यहाँ पे, आप देख सकते हो। यहाँ पे जो भी नंबर डालना है आप नंबर इस तरीके से डाल के रखो इसमें, जैसे कि मैंने दो ठे नंबर यहाँ पे डाल रखा है। इसको आप सेलेक्ट करके इसकी जूमिंग को ऐसे बढ़ा सकते हो। यहाँ पे आपको रिजल्ट चाहिए और यहाँ पे आपने सारा वो डाटा, तो आप यहाँ पे अपना वो रेडियो बटन बनाना चाहते हो तो रेडियो बटन को बनाने के लिए आपको क्या करना है, देखो आप यहाँ पे इंसर्ट में जाओ। आप यहाँ पे इंसर्ट में जाने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसमें जाके आप यहाँ से क्या करिए, बॉक्स को बना लीजिए यहाँ पे और इसी में रेडियो बटन को आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। तो मैंने ऐसे बनाया, आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रिएट किया इसको। रेडियो बटन मुझे इसी में रखना है तो मैं ऊपर तक इसको कर देता हूँ ऐसे, ये देख सकते हो आप यहाँ पे। इसका कलर वगैरह चेंज करना होगा तो आपको यहाँ पे बहुत सारे कलर मिल जाएंगे, जिस कलर में आप इसे करना चाहते हो वो कलर यहाँ पे ले लीजिएगा। ऐसे सिंपली मैंने ये वाला कलर यहाँ पे चूज कर लिया है, ये देख सकते। अब मुझे इसमें रेडियो बटन बनाना है, डेवलपर टूल में जाना पड़ेगा, यानी तो मेरे पास देख सकते हो यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन जो है ऑन नहीं है। डेवलपर ऑप्शन को ऑन करने के लिए आप कहीं भी राइट बटन को ऐसे दबाओगे, राइट बटन को दबाने के बाद कस्टमाइज द रिबन पे क्लिक कर देना है और जैसे ही क्लिक करोगे आप यहाँ पे तो इस तरह का ऑप्शन खुल जाएगा और यहाँ पे देख मिल जाएगा आपको डेवलपर टूल। इस पर क्लिक करके ओके वाली बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ओके वाले बटन पे आप क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि आपका यहाँ पे डेवलपर नाम का यहाँ पे ऑप्शन खुल चुका है। जस्ट इसके ऊपर करिएगा क्लिक। क्लिक करते ही आपको ये सब डिजाइन वाला ऑप्शन मिल जाएगा। आपको इंसर्ट वाले ऑप्शन पे जाना है और आपको रेडियो बटन यहाँ पे देखो ये है आपका रेडियो, यानी कि ऑप्शन बटन भी इसे कहा जाता है। तो इसे क्लिक कर दोगे इसके ऊपर और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे ड्रॉ करना चाहते हो तो इसको आप क्या करो, रेडियो बटन को ऐसे खींच दोगे तो वो रेडियो बटन आपकी यहाँ पे ऊपर बन जाएगी। अब नाम चेंज करना है तो जस्ट सिंपल क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद इसका ये जो आपका कर्सर है इसको इधर ले जाओ और इसके नाम को आप क्या कर सकते हो, ऐसे चेंज कर सकते हो। तो मैंने इसका नाम डाल दिया यहाँ पे, क्या डाला मैंने, ऐड डाल दिया। ये देखो बस सिंपल है। अब बस इसी को मैं क्या करूँगा, कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ या फिर उतनी बार ड्रा भी कर सकता हूँ। तो मैंने इसे यही रहने दिया और कंट्रोल डी बटन दबाऊंगा तो इसका डुप्लीकेट मुझे क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। मैं इसको पकड़ के ऐसे नीचे रख दूंगा, फिर इस पर क्लिक कर लूँगा और क्लिक करने के बाद इसका नाम क्या करूँगा, यहाँ से चेंज कर दूंगा। ये देखो ऐसे, तो ये आपका एवरेज निकालेगा। ठीक है, अभी आप देख सकते हो यहाँ पे आपका प्रॉपरली जो इंटरफेस है वो बन के आपके पास आ चुका है। बस अब मुझे कैलकुलेशन कराना है कि इस पर क्लिक करने से यहाँ पे रिजल्ट आपको मिल जाना चाहिए ऐड पे क्लिक करने से। ऐसे अभी देख सकते हो क्लिक तो होता है लेकिन रिजल्ट यहाँ पे नहीं आ रहा है। अब कैसे रिजल्ट आएगा, इसके लिए आपको राइट बटन को क्लिक करना है और साइन माइक्रो पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको नाम पूछा जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे आपसे नाम पूछ रहा है तो आप यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे फंक्शन का कोई भी नाम यहाँ पे डाल दीजिएगा। तो मैंने फंक्शन का नाम यहाँ पे वन डाल दिया है और न्यू पे क्लिक कर दूंगा। जैसे ही न्यू पे क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हो एक नई विंडो यहाँ पे ओपन होगी और इसमें आपको लिखा हुआ वन नाम का एक फंक्शन आ गया और सब और नीचे इंट सब यहाँ पे दे रखा है। आपको एक्सेल के भीतर काम करते समय आपको देखना है कि रिजल्ट आपको कहाँ पाना है। मैं इसको सबसे पहले तो छोटा कर देता हूँ यहाँ पे और मैं आपको एक बार थोड़ा सा इसमें लेकर आता हूँ और यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। देखो रिजल्ट मुझे जो चाहिए एच में चाहिए और कहाँ पे चाहिए, एच सिक्स वाले में रिजल्ट यहाँ पे चाहिए, ठीक है। किनका जोड़ और या किसका एवरेज निकालना है, एफ में रखा गया ये डेटा 22 और जी में रखा गया डेटा ये 44 का ही सब कैलकुलेशन करना है आपको। तो ये कोड में आ चुका हूँ, मुझे यहाँ पे क्या राइट करना है बस आप ये देख लीजिए। यहाँ पे सिंपली मुझे क्या करना, सबसे पहले तो मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ और यहाँ पे जाऊँगा और लिखूंगा रेंज। ध्यान दीजिएगा क्या लिखेंगे, रेंज, और सेलेक्ट करूँगा जिस रेंज का मुझे क्या करना है, एडिशन निकालना है। यहाँ पे आप देख लो एक बार फिर से, आप देख लो एफ और जी का एडिशन एच में निकालना है, ठीक है, और सिक्स है, उसका एड्रेस क्या है, सिक्स है। तो एफ लिख लेंगे सबसे पहले, और कौन सा यहाँ पे आपका सेल का एड्रेस है, सिक्स है, तो सिक्स को सेलेक्ट कर लोगे ऐसे, ब्रैकेट को करोगे क्लोज आप यहाँ पे, इसके साथ आप लिखोगे डॉट, इसके बाद लिखोगे वैल्यू, ओके। आपको इसी में चाहिए रिजल्ट, आपको कहाँ पे चाहिए, एफ सिक्स यहाँ पे रिजल्ट आपको देखना होगा रिजल्ट कहाँ पे चाहिए। तो रिजल्ट तो मुझे एच सिक्स में चाहिए, तो मुझे एफ सिक्स लिखने की जरूरत नहीं है। सेलेक्ट करता हूँ, फिर से लिख देता हूँ आगे यहाँ पे रेंज। ध्यान दीजिएगा मुझे रिजल्ट कहाँ चाहिए पहले उसको लिखना है, तो मैं लिखूंगा रेंज। रेंज लिखने के बाद मुझे रिजल्ट चाहिए एच सिक्स में, तो मैं डबल इंवर्टेड कामा में लिखूंगा एच और क्या लिख दूंगा साथ में यहाँ पे सिक्स राइट कर दूंगा ऐसे। एच सिक्स को डबल इंवर्टेड कामा से लॉक करना है, इसके बाद गोल वाला ब्रैकेट जो है बंद कर देना है और बाद में इसके बाद डॉट लगाना और लिखना है वैल्यू। इनके भीतर यहाँ पे लगाना है आपको बराबर का चिन्ह यहाँ पे। तो सबसे पहले आप क्या करो, इसमें बराबर का चिन्ह लगा दो, आप यहाँ पे क्लिक कर लो, यहाँ पे आ जाएंगे और इसमें बराबर का चिन्ह यहाँ पे लगा देंगे ऐसे। और फिर ये देखिए इनकी जोड़ चाहिए, एफ सिक्स का जोड़ चाहिए मुझे, तो डॉट लिख के यहाँ पे वैल्यू लिखा है, प्लस का साइन यूज करूँगा यहाँ पे, तो प्लस लगा देता हूँ ऐसे, और फिर से दोबारा से रेंज लिखूंगा और रेंज लिखने के बाद फिर से ब्रैकेट को ऑन करना है, डबल इंवर्टेड कामा के अंतर्गत मुझे लिखना है यहाँ पे एफ के बाद क्या है, यहाँ पे जी था और वो भी सिक्स सेल, वो भी सिक्स वाले रो में था, तो इसलिए लिखूंगा जी सिक्स और जस्ट ब्रैकेट को बंद करके यहाँ से क्या लिखूंगा, डॉट लिखूंगा और साथ में लिख दूंगा यहाँ पे वैल्यू। बस इतना ही मुझे कोड को क्या करना है, राइट करना है, इसके अलावा मुझे कुछ भी यहाँ पे राइट नहीं करना है, ठीक है। अभी अब ध्यान से आप यहाँ पे देख लीजिए, ये जो चीज़ मैंने बनाया है इसमें से ये प्लस के लिए मैंने बनाया है। जोड़ कहाँ जाएगा, यहाँ पे एच सिक्स में जाएगा। किसका जोड़ होगा, एफ सिक्स में जो वैल्यू लिखा गया होगा, यानी कि जिस सेल का एड्रेस एफ सिक्स है और क्या है जी सिक्स है, उनका जोड़ कहाँ पे चला जाए, एच सिक्स में जाए। कब जाएगा, जब मैं वन पे क्या करूँगा, क्लिक करूँगा। मतलब कि जब मैं इस बटन पे वन पे क्लिक करूँगा तो एफ सिक्स में जो वैल्यू होगी और जी सिक्स में जो वैल्यू, उनका एडिशन होकर कहाँ चला जाएगा, एच सिक्स में चला जाएगा, ठीक है। इतना करने के बाद मैंने क्या किया, इसे छोटा किया और यहाँ से एक बार रन करके देखता हूँ कि क्या कोड सही है कि क्या है। तो कोड पे क्लिक किया तो कोई एरर नहीं आ रहा, इसका मतलब ये कोड क्या है आपका सही होगा। यहाँ पे आ गया हूँ मैं, यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे यहाँ पे कर्सर रखने के बाद जैसे मैं इस पे क्लिक करूँगा तो इसका एडिशन यहाँ पे क्या हो जाएगा, निकल जाएगा। क्लिक करूँगा तो देख लो 22 और यहाँ पे 44 का एडिशन क्या आ गया, 66 ही आएगा। मान लीजिए इसका मैंने नंबर अभी चेंज कर दिया, अब फिर से मैं इस पर क्लिक करूँगा, जैसे क्लिक करूँगा तो ये देखो अपडेट भी हो जा रहा है। इसीलिए इसी तरीके से मुझे सब्ट्रैक्शन के लिए भी क्या करना है, बनाना है। तो सिंपल है बिल्कुल ही, कुछ करना नहीं आपको, फिर से अपने उसी कोड में चले जाना है और सिंपली इसी को क्या करना है, आपको कॉपी पेस्ट कर देना है। यहाँ पे सिंपल है, आप कंट्रोल सी बटन को प्रेस करो और कंट्रोल सी बटन को प्रेस करने के बाद इसे थोड़ा सा स्पेस डाल के कंट्रोल वी बटन को प्रेस कर दो, यानी कि पेस्ट कर दो। और इसका नाम क्या कर देना, चेंज कर देना, इसका नाम क्या रख दोगे, टू रख दो ऐसे। और यहाँ पे रिजल्ट तो इसी में चाहिए, लेकिन बस केवल ऑपरेटर आपको यहाँ पे चेंज करना है। क्या करना है आपको, माइनस करना है। तो यहाँ पे क्या यूज कर दोगे आप, यहाँ पे माइनस का यहाँ पे जो होगा ऑपरेटर यूज कर दोगे। फिर यहाँ पे प्लस कर दो एक, फिर से आप पेस्ट कर दो एक, और इसका नाम क्या रख दोगे आप, यहाँ पे थ्री कर दोगे। ये देखो ऐसे, ठीक है, यहाँ पे लिखोगे स्पेस डाल के थ्री ऐसे राइट कर देना। और ठीक यहाँ पे डिवीजन का साइन या मल्टीप्लाई का साइन जो भी होगा आपका, मल्टीप्लाई का साइन है तो मल्टीप्लाई का साइन यहाँ पे क्या करोगे, यूज कर दोगे ऐसे। और ठीक यहाँ पे कंट्रोल, यहाँ पे कंट्रोल वी बटन को फिर से दबाएंगे और इस बार मैंने इसको डिवीजन के लिए बनाया है तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा डी आई वी ऐसे, और यहाँ पे मैं कर दूंगा डिवीजन वाला यहाँ पे फंक्शन, ये देखो ऐसे। बस इतना करने के बाद मैंने एक बार फिर से रन किया, ये सही है प्रोग्राम। फिर मैं एक्सेल में जाऊंगा अपने और यहाँ पे कोड पे आ चुका हूँ मैं। अब मैं सभी पे असाइन कर देता हूँ। पहले इस पे हो गया था, अब इस पे राइट क्लिक करो, यहाँ पे जाएंगे असाइन माइक्रो पे। असाइन माइक्रो पे जाने के बाद वन के बाद क्या आएगा, टू, यानी कि सब्ट्रैक्शन के लिए, तो मैं टू को सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर मल्टीप्लाई किए तो राइट मल्टीप्लाई के लिए तो यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा और फिर असाइन माइक्रो पे जाऊँगा, इसमें क्या सेलेक्ट करूँगा, थ्री को, और ओके कर दूँगा। और फिर इसके बाद यहाँ पे डिवीजन के लिए तो डिवीजन पे राइट क्लिक करूँगा, असाइन माइक्रो, और डिवीजन के लिए क्या है, डी आई वी नाम का फंक्शन बनाया था मैंने बस। तो ये देखो इस पर असाइन हो गया है। अब मैं ऐड पे क्लिक करूँगा तो देखो जोड़ आ गया इन दोनों का। अभी यहाँ पे नंबर को चेंज करके भी देख सकते हो। जैसे मैंने ऐड पे क्लिक किया तीन सौ पचपन, सब्ट्रैक्शन करोगे तो माइनस तीन सौ ग्यारह हो जाएगा, आप निकाल के देख लो। मल्टीप्लाई करूँगा तो ये देखो इतना आ जाएगा, डिवीजन करूँगा तो ये देखो इतना आ जाएगा। मैं थोड़ी सी वैल्यू ज़्यादा है, मैं इसको कम कर देता हूँ। अब देखो यहाँ पे कम करने के बाद मैं इसको निकालता हूँ तो ये देखो एडिशन आ जाएगा इसका, कितना आ गया तैंतीस तो पैंतीस, सब्ट्रैक्शन में माइनस यहाँ पे थ्री वन आ जाएगा, मल्टीप्लाई करूँगा तो इतना हो जाएगा और डिवीजन करूँगा तो देखो इतना आएगा। अब एवरेज कैसे आएगा, एवरेज के लिए क्लिक करोगे तो एवरेज में अभी कुछ भी नहीं हो रहा होगा। इसके बाद आपको जेड, जेड बराबर आपको लिखना है यहाँ पे एक्स प्लस वाई का जोड़, तो यहाँ पे लिखोगे एक्स प्लस क्या कर दोगे वाई, जेड में आ गया एक्स प्लस वाई का जोड़। अब यहाँ पे लिखोगे रेंज, ऐसे रेंज लिखने के बाद ब्रैकेट को करना स्टार्ट, डबल इंवर्टेड कामा के भीतर आपको यहाँ पे लिख देना जिसमें रिजल्ट चाहिए। तो रिजल्ट, रिजल्ट हम लोग कहाँ ले रहे हैं, एच सिक्स में, तो एच सिक्स यहाँ पे क्या करूँगा ऐसे राइट कर दूंगा, एच और क्या है आपके पास सिक्स है। बंद करने के बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा डॉट और इसके बाद लिख देता हूँ वैल्यू, और इसके बाद मैं इक्वल साइन का उपयोग यहाँ पे कर लूँगा और मैं कर दूंगा जेड, जेड डिवाइडेड बाई कितने के, डिवाइडेड बाई में टू करूंगा, क्योंकि मेरे पास वैल्यू कितनी है, टू है। तो जेड में अगर दो से डिवाइडेड करते हैं तो उसका एवरेज यानी कि औसत जो होगा निकल जाएगा, और निकलने के बाद आपका कहाँ पे चला जाएगा, स्टोर हो जाएगा एच सिक्स में। मैं एक बार प्ले करके इसको देख लेता हूँ, कोई एरर नहीं है। और एवरेज भी ऑटोमेटिकली देख सकते हो असाइन हो चुका है एवरेज। यहाँ पे मैं असाइन पे जाऊँगा, यहाँ पे यानी कि अपने इस एवरेज वाले फंक्शन के ऊपर यहाँ पे, और जस्ट ओके कर दूंगा तो एवरेज यहाँ पे असाइंड है। अब देखो ऐड पे क्लिक करूंगा पैंतीस आ गया, सब्ट्रैक्शन पे क्लिक करेंगे थर्टी वन आएगा, मल्टीप्लाई पे क्लिक करेंगे सिक्सटी सिक्स आ गया, डिवीजन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे तो आ गया, देख सकते हो सोलह पॉइंट यहाँ पे फाइव। एवरेज पे क्लिक करता हूँ तो एवरेज कितना आ जाएगा सत्रह पॉइंट फाइव। और मुझे लगता है कि आप लोग को ये चीज़ समझ में आ चुकी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video, see in the next video.